हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस फ्रेश tech news के गर्मा गर्म एपिसोड में। और भाई इस पर्टिकुलर एपिसोड में हम लोग बहुत सारी लीक्स लेकर के आए हैं जो आपको अभी तक की कहीं और नहीं देखने को मिली होंगी। जैसे कि यहाँ पे भैया Mi Band 5 के बारे में यहाँ पे कुछ निकल के आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अमेजिंग फीचर के साथ में है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ में यहाँ पे Redmi book 16.1 भी आ रहा है। और तो और दोस्तों यहाँ पे अब भैया Redmi वाले अपना स्क्रू ड्राइवर भी निकाल रहे हैं। और साथ ही साथ में भाई Samsung Galaxy Note 20 की भी यहाँ पे न्यूज़ आ रही है। तो ये सारी न्यूज़ हम आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में देंगे। तो चलिए करते वीडियो को स्टार्ट, लेकिन उससे पहले आपको दोबारा से रिमाइंड करा सक मैं देता हूं कि भाई अब आप हमारी tech news देख करके डेली PayTM Cash कमा सकते हैं। You can easily win that. तो भाई यहाँ पे आई बटन में लिंक दिया हुआ है, जाकर के देखिए and you can win the daily cash giveaway. दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहली न्यूज आ रही है वो भैया Redmi की तरफ से आ रही है। आपने अभी तक Redmi 10X के बारे में तो सुन लिया होगा, लेकिन दोस्तों भाई यहाँ पे जो खबर आ रही है वो आ रही है Redmi के X TV के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये वाला जो टीवी है ये पूरी सीरीज आ रही है इनकी, और ये भाई बहुत ही जल्दी लॉन्च कर सकते हैं। इसके अंदर स्पेशल जो फीचर ये लोग बता रहे हैं वो है MEMC motion compensation feature, जो कि एक्चुअल में मोशन ब्लर होता है उसको ना रिड्यूस कर देता है। लेकिन यार मैंने कभी अपने टीवी में मोशन ब्लर वगैरह तो नोटिस नहीं किया। आप लोग जो है बताइए, क्या आपने कुछ ऐसा नोटिस किया? ये लोग जो है बोल रहे हैं कि नॉर्मल टीवी में होता है पर इनकी टीवी में नहीं होगा। तो भाई देखते हैं, हम आज नोटिस करके देखेंगे, आप भी हमें भाई नोटिस करके बताइएगा आपकी टीवी में भी भाई मोशन ब्लर वगैरह होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो अगली खबर आ रही है वो आ रही है भैया Redmi book 16.1 की। जी हाँ दोस्तों, आपने तो पता ही है कि Redmi के भाई यहाँ पे लैपटॉप इंडिया में भी यहाँ पे लिस्ट होके आ चुके थे और भाई बहुत ही जल्दी वो इंडिया में लॉन्च हो सकते हैं। लेकिन भाई यहाँ पे अब Redmi ने तैयारी कर ली एक नया Redmi book 16.1 वाला लेकर के आने की, और ये भाई 16.1 नाम इसलिए दिया है क्योंकि भाई 16.1 इंच का है। साथ ही साथ में बहुत ही ज्यादा बीजल इसके बहुत ही ज्यादा छोटे हैं, साथ ही साथ में Ryzen 4000 वाले प्रोसेसर के साथ में आ रहा है। तो भाई अमेजिंग जो है होगा। और इसके अंदर बोला जा रहा है कि बैटरी बैकअप भी बहुत ही ज्यादा होगा, और जो इसके प्रीमियम लेवल वाले होंगे उसके अंदर और भी बेहतर आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों भाई यहाँ पे आप आ जाते हैं आपकी वाली खबर पे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे भैया Redmi 10X के बारे में तो आपने सुना होगा, लेकिन भैया अब redmi 10x Pro भी भाई यहाँ पे निकल के आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो कुछ फीचर्स बताए जा रहे हैं redmi 10x Pro की वो है भाई इसके अंदर क्वाड कैमरा तो आपको मिलेगा, साथ ही साथ में OIS मिलेगा जो कि आपको Redmi 10X में देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ में 30x zoom भी आपको मिलेगा और साथ ही साथ में 1 मिनट लॉन्ग एक्सपोजर भी मिलेगा। तो ये काफी ज्यादा बढ़िया चीज है। तो देखते हैं भाई जैसे ही आता है इसमें और क्या क्या चीजें मिलती हैं। साथ ही साथ में इसके अंदर में डुअल 5G SIM भी चलेगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जो अगली खबर आ रही है वो अगेन आ रही है भैया MI की तरफ से। इनका mi band 5 के कुछ यहाँ पे फीचर्स निकल के आ चुके हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये भैया आपका oxygen blood oxygen saturation level भी यहाँ पे मेजर करेगा जो इनका Mi Band 5 आएगा वो। साथ ही साथ में भैया मेंस्ट्रुअल साइकिल ट्रैकिंग भी होगा विमेंस के लिए। और तो और दोस्तों ये लोग बोल रहे हैं कि ग्लोबल वर्जन में इस बार आपको NFC भी देखने को मिलेगा। पिछली बार भाई जो इंडिया में वर्जन आया था उसमें आपको NFC देखने को नहीं मिला था।
साथ ही साथ में दोस्तों इस बार भैया इन्होंने एआई अलेक्सा असिस्टेंट का भी फीचर देंगे, मतलब कि आप अपने एमआई बैंड से बात कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये भाई काफी ज्यादा अमेजिंग फीचर मुझे ना लगा, जो एक्चुअल में मी बैंड 4 में चाइना में उन्होंने लॉन्च किया था। उनका जो खुद का जो एआई इंजन है जो कि ना चाइना में चलता है, वो उन्होंने उस पर्टिकुलर मी बैंड 4 में दिया था। पर इस बार इन्होंने ग्लोबल के लिए यहाँ पे एलेक्सा को चुना है, तो इस बार hi Alexa how are you आप बोल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो अगली खबर आ रही है वो आ रही है गिम्बल वाले फोन की। जी हाँ दोस्तों, हमने नाम ही इसका रख दिया गिम्बल वाला फोन। ये है वीवो का X50। कल मैंने आप लोगों को दिखाया था कि इसमें इन्होंने कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करी है। आज कुछ और लीक्स यहाँ पे निकल के आ चुकी है। सबसे पहले तो भैया इसका लॉन्च डेट कंफर्म हो चुका है जो है जून फर्स्ट। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो यहाँ पे प्राइमरी सेंसर मिलेगा उसका एपर्चर होगा f1.6 का। और दोस्तों यहाँ पे पेरिस्कोप लेंस भी आपको देखने को मिलेगा जो कि 5x optical zoom और यहाँ पे 10x hybrid zoom को सपोर्ट करेगा और इसका एपर्चर होगा 3.4 का। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो अगली खबर आ रही है वो आ रही है भैया वोडाफोन आइडिया की तरफ से। यहाँ पे भैया इन्होंने बोल दिया कि सबसे सस्ता यहाँ पे रेट कटर प्लान इन्होंने निकाला हुआ है, जिसके अंदर केवल उनतीस रुपए के अंदर ये लोग ट्वेंटी रुपीज का टॉक टाइम भी दे रहे हैं। साथ ही साथ में जो, जो आपके ना कॉल रेट्स होंगी वो जो है डिक्रीज कर दे रहे हैं टू पॉइंट फाइव पैसा पर सेकेंड कॉल रेट के हिसाब से ये ना ये ना डिडक्ट करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे हंड्रेड एमबी का डेटा देंगे डेटा देंगे फॉर 14 डेज ऑफ यूसेज। लेकिन लेकिन ना दोस्तों जरा आप दिमाग लगाइए और आप देखिए कि 2.5 पैसा पर सेकंड तो एक मिनट में कितना हुआ, जरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये कंपनी की स्ट्रेटेजीज होती है कि भाई एक ज्यादा रुपया बताने की जगह अगर छोटा रुपया बताएंगे तो भाई लोग ज्यादा आकर्षित होंगे। इसके बाद दोस्तों भाई यहाँ पे मनु कुमार जैन जी ने आज एक ट्वीट किया जिसमें कि उन्होंने यहाँ पे मी 10 को यहाँ पे डिसमेंटल किया और उन्होंने भाई यहाँ पे हिंट दिया कि अब भैया आपको यहाँ पे इंडिया में एमआई का स्क्रू ड्राइवर भी देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें बहुत सारे पोर्ट्स जो होंगे तो आप बहुत सारे यहाँ पे उनके पोर्ट्स को लगा करके अलग अलग स्क्रू को खोल सकते हैं। तो भाई घर ही में सारा सामान बनाइए, बाहर कहीं पे जाने की जरूरत नहीं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो अगली खबर आ रही है वो भैया Realme Watch और टीवी की आ रही है। तो भाई कल तो जो है आप लोग ने देख ही लिया होगा कि यहाँ पे Realme TV का रिमोट यहाँ पे लीक होके आ चुका था, लेकिन भाई आज के दिन में यहाँ पे माधव सेठ ने खुद भी यहाँ पे Realme TV का रिमोट यहाँ पे दिखाया है लोगों को, और साथ ही साथ में यहाँ पे भाई रियलमी की वॉच भी दिखाई है। मुझे ऐसे देखने में तो काफी ज्यादा बढ़िया लग रही है, लेकिन एक बार स्क्रीन ऑन कर देते तो भाई समझ में आ जाता कि वो फोन वो एक्चुअल में वॉच भाई स्क्रीन ऑन होने के बाद कैसी दिखाई देगी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि भाई काफी ज्यादा डिसेंट लुक है उसका और मुझे थोड़ा सा अब मुझे पसंद आने लगी है वो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो अगली खबर आ रही है वो आ रही है Samsung Galaxy Note 20 की। यहाँ पे उसके रेंडर्स और यहाँ पे specification निकल के आई है और जो ये रेंडर्स बोला जा रहा है ये क्लेम किया जा रहा है कि ये जो रेंडर्स है ये हूबहू Samsung Galaxy Note 20 की ही तरह है। मतलब कि जिस बंदे ने इसको देखा हुआ था उसी ने जो रेंडर बंदा बना रहा था उसको पूरा डिटेल प्रोवाइड करी कि हाँ ये डिवाइस ऐसा दिखता है, तो उसने रेंडर्स वहां पे निकाले हैं। तो भाई लमसम में ऐसा ही आपको ये वाला फोन देखने को आपको ना मिलेगा। और जो ये सबसे पहले लिस्ट होकर के आया था ये पिगलौ करके कि भाई यूट्यूब चैनल है, वहां पे ही सबसे पहले निकल करके आया था। इसमें अगर आप देखें तो भाई यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है स्नैपड्रैगन 865 वाला प्रोसेसर या फिर जाइनोस का 990 वाला प्रोसेसर, दोनों में से कोई एक प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ में जो आपका Note 20 होगा उसके अंदर आपको 4000 mAh की बैटरी और जो Note 20 Pro होगा उसके अंदर आपको 4500 mAh की बैटरी देखने को आपको ना मिल जाएगी। 6.7 इंच की आपको स्क्रीन भी देखने को मिलेगी। तो भाई थोड़ा सा और वेट करते हैं, इसकी और भी लीक्स निकल के आएंगी तो हम आपको जरूर से जरूर बता देंगे। इसके बाद दोस्तों भाई यहाँ पे वीवो का Y70s यहाँ पे स्पॉट कर लिया गया था गीक बेंच में कुछ दिन पहले ही, और यहाँ पे उसकी और भी specification निकल के आ चुकी है। यहाँ पे फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी वाला कैमरा देखने को मिल जाएगा, रियर में आपको क्वाड कैमरा सेटअप 48 मेगापिक्सल वाला देखने को मिलेगा, 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी, 18 वाट का चार्जर होगा, उसके साथ में 5G वाला इसके अंदर प्रोसेसर होगा। जी हाँ दोस्तों, बोला जा रहा है कि इसके अंदर आपको सैमसंग का ही जो है प्रोसेसर देखने को ना मिलेगा और एक ऐसा प्रोसेसर है जो आज तक की किसी और फोन ने यूज नहीं किया है। ये है भाई जाइनोस 880 5G वाला प्रोसेसर और इसके अंदर इन्होंने यूज किया है कॉर्टेक्स A77 वाला कोर, जो कि एक प्रीमियम भाई कोर है। तो ये ना 2 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है ये वाला कोर इस पर्टिकुलर फोन के अंदर। तो भाई ये होगा जबरदस्त जैसे ही आता है, लेकिन प्राइसिंग एक मेन जो है फैक्टर है। और अभी अगर लीक के हिसाब से बता दूं जो इसकी प्राइसिंग बताई जा रही है वो भाई 28,999 की है। तो भाई मुझे प्राइसिंग से काफी ज़्यादा मैं डिसअपॉइंट रहता हूं वीवो के फोन से, लेकिन अगर ये ऑनलाइन में लेकर के आए तो ऑब्वियसली बात है भाई बहुत ही गजब प्राइसिंग पे ये लेकर के आ सकते हो, काफी सारे लोग इसको यूज भी करना चाहेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आज की न्यूज के लिए बस इतना ही था। दोस्तों जो हमारे कल के विनर थे लर्न NCERT, उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया था। एक्चुअल में मुझे 3 लोगों ने कांटेक्ट किया था उन्हीं के ना नाम से, और सबने मुझे अलग अलग यहाँ पे स्क्रीनशॉट वगैरह भेजे थे, जिसमें से जो ना ओरिजिनल बंदा था उसने जो मुझे स्क्रीनशॉट भेजा था वो एडिटेड भी था। एंड इवन अगर स्क्रीन में आपको दिखा दूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यार यहाँ पे नीचे से जो इन्होंने मैसेज सेंड किया था किसी और को वो थोड़ा सा कटा हुआ था, जो कि ना हमारी वीडियो इन्होंने किसी के साथ में शेयर की थी, और यहाँ पे जो फाइल थी ना वो पिक्सार्ट में एडिट किया हुआ था। तो इसीलिए भाई मुझे बहुत ज़्यादा यहाँ पे अंदेशा था कि शायद से ये ओरिजिनल बंदे नहीं है। तो भाई मैंने इनको बोला कि भाई यहाँ पे आप एक काम करिए कि भाई यहाँ पे जाइए अपने कमेंट्स में एडिट जो करिए, अपना ईमेल एड्रेस वहाँ पे ना डालिए और हम आपको यहाँ पे जो भी ना प्राइस है वो हम आपको दे देंगे। तो भाई इन्होंने वहां पे डाला, लेकिन उसके बाद में इन्होंने अपना कमेंट वहां से डिलीट कर दिया है। तो भाई अगर आप ये वीडियो देखा कर रहे हैं तो आप मुझे अपना नंबर सेंड जो है ना करिए, we will transfer your prize money. और आज के जो विनर है वो है भैया सोनू शर्मा, बहुत बहुत भाई बधाई इनको। और हाँ दोस्तों कल सुबह दिन में एक वीडियो आ रही है PUBG test video for the Redmi Note 9 Pro Max, तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा। सुबह सुबह जल्दी मैं अपलोड में कर दूंगा अप्रॉक्सीमेटली 10 बजे के आसपास। और हाँ आज आप लोगों ने कहीं पे वो कोड देखा? अगर देखा तो भाई जाके कमेंट करिए, you can win the PayTM cash. तो दोस्तों that was all from the geeky monk, thank you.